दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप Jio payment bank account open कैसे कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी अपने मोबाइल से Jio payment bank account घर बैठे अगर आप जो है जीरो बैलेंस अकाउंट खोलना चाहते हो तो आज के इस वीडियो में आपको जो है कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ। जैसे कि दोस्तों बड़ी आसानी से आप जो है Jio payment bank account अपने मोबाइल से घर बैठे आप जो है के वाई सी के साथ अपने अकाउंट को ओपन कर पाओगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों अगर आप भी Jio payment bank account open करना चाहते हो और guys Jio payment bank account open करने के बाद आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड भी मिलता है, जिन्हें आप जो है कहीं पर भी जैसे फ़ोनपे गूगल पे अगर आप चालू करना चाहते हो तो उससे फ़ोनपे गूगल पे भी आपका जो है चालू हो जाएगा। तो Jio payment bank account open करने के लिए सबसे पहले प्ले स्टोर से आपको माई जियो एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको माई जियो ऐप को ओपन करना है। तो गाइस जैसे आप माई जियो एप्लीकेशन को ओपन करोगे इसके बाद मोबाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, जिस भी नंबर से आप अकाउंट बनाना चाहते हो। अगर आपके पास जियो का नंबर है तो आप जियो नंबर डाल सकते हो, लेकिन दोस्तों अगर आपके पास जियो नंबर नहीं है तो आप किसी अदर कंपनी के सिम कार्ड का नंबर भी आप डाल सकते हो। जैसे अगर आपके पास Airtel, B S N L, V I का नंबर है तो उससे भी आप जो है जियो अकाउंट बना सकते हो। तो यहाँ पर मोबाइल नंबर डालने के बाद सिंपली आपको लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक करना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद दोस्तों आपकी नंबर पर ओ टी पी आएगा और यहाँ पर ओ टी पी ऑटोमेटिकली डिटेक्ट हो जाएगा। इसके बाद गाइस ओ टी पी डालने के बाद वेरीफाई ऑप्शन पर आपको सिंपली क्लिक करना है। तो जैसे गाइस आप ओ टी पी डालोगे इसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको परमिशन को प्रोसीड करके अलाउ करना है। यहाँ से जैसे आप परमिशन को अलाउ करोगे यहाँ पर इस तरीके से इसे आपका यूज़र इंटरफेस शो करेगा। अब गाइस आपको बैंक का ऑप्शन शो करेगा, सिंपली आपको बैंक पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप बैंक पर क्लिक करोगे फिर से परमिशन को अलाउ करने के बाद Jio Payment Bank का कुछ इस तरीके से आपको इंटरफेस शो करेगा। Jio Payment Bank में open your saving account online, यहाँ पर नो मिनिमम बैलेंस रिक्वायर्ड, इसके बाद नो हिडन चार्ज और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इसमें यहाँ पर वर्चुअल डेबिट कार्ड भी मिलता है। और ये सारे यहाँ पर पढ़ने के बाद दोस्तों आपको इस ऑप्शन को एग्री करना है। इस ऑप्शन को एग्री करने के बाद आपको let's get started वाले ऑप्शन पर आपको सिंपली क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपका मोबाइल यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा, आपके नंबर से ओ टी पी यहाँ पर डिटेक्ट होकर के आपका जो है यहाँ पर लॉगिन हो जाएगा। सो यहाँ पर आपके नंबर पर ओ टी पी आएगा और यहाँ पर ये जो है ऑटोमेटिकली डिटेक्ट हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना एम पिन क्रिएट करना, तो यहाँ पर फोर डिजिट का आपको एम पिन क्रिएट करना है। जो आपको एम पिन याद रहे वो एम पिन डालने के बाद फिर से उसी एम पिन को डालना है। इसके बाद दोस्तों आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पर सिंपली क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपका एम पिन यहाँ पर सेट हो जाएगा। इसके बाद फिर से आपको एम पिन डालने के बाद कंफर्म पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों इस तरीके से बैनर आपके सामने शो करेगा, जहां पर आपका एम पिन यहाँ पर सेट हो चुका है। यहाँ पर जियो यू पी आई शो करा है, इसके बाद यूजफुल लिंक्स शो करा है। तो अब गाइस आपको welcome to Jio payment bank इस वाले ऑप्शन पर आपको इस बैनर पर क्लिक करना है।
जैसे ही दोस्तों इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे, इसके बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन है वो यहाँ पर आपको पढ़ लेना। अपने अकाउंट को ओपन करने के लिए यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड और पैन कार्ड आपको साथ रखना है। इसके बाद आपको अपने आधार कार्ड के यहाँ पर जो है ट्वेल्व डिजिट नंबर आपको डालने होंगे और आपके आधार नंबर से जो नंबर लिंक है आधार कार्ड से उस नंबर पर ओ टी पी आएगा वो आपको डालना पड़ेगा। और इसके बाद कुछ वीडियो के वाई सी रहेगा तो आपको let's start वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और आपके नंबर पर ओ टी पी आएगा और यहाँ पर ओ टी पी डालने के बाद सबमिट ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन को यहाँ पर एक्सेप्ट करने के बाद आपको I accept वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको अपना आधार नंबर डालने के बाद सिंपली आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर सेंड ओ टी पी वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके जो है आधार कार्ड में जो भी नंबर लिंक होगा उस नंबर पर ओ टी पी आ जाएगा और यहाँ पर ओ टी पी डालने के बाद सबमिट पर आपको। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी फाइनेंशियल डिटेल फिल करनी है, जहाँ पर मिस्टर मिसेज जो भी आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है, आपको अपना मैरिटल स्टेटस चूज़ करना है। इसके बाद गाइस फादर नेम का आपको फर्स्ट नेम डालना है जो जो कि पैन कार्ड में है। इसके बाद फादर नेम का मिडल नेम डालना जो आपको उनके पैन कार्ड में है। इसके बाद फादर का लास्ट नेम डालना हो जो कि उनके पैन कार्ड में है। इसके बाद गाइस मदर नेम, मदर का फर्स्ट नेम, मदर का मिडल नेम, मदर का लास्ट नेम। इसके बाद ऑक्यूपेशन आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको जो अपना सेलेक्ट सोर्स ऑफ इनकम, कहाँ से आप इनकम करें, इनकम का सोर्स आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद एनुअल इनकम में गाइस आपकी जो भी एक साल की इनकम है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद गाइस आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर सिंपली क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको अपना परमानेंट एड्रेस डालने का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको अपना हाउस नंबर डालना है। इसके बाद गाइस आपको अपने एरिया का एड्रेस, इसके बाद सिटी, आपको अपना डिस्ट्रिक्ट, आपको अपना स्टेट, पिन कोड डालने के बाद गाइस यहाँ पर सेम एज परमानेंट एड्रेस, अगर आपका परमानेंट एड्रेस सेम है तो यहाँ पर आपको इसे टिक करने के बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद अगर आप नॉमिनी ऐड करना चाहते हो, अगर आप अपने अकाउंट में नॉमिनी डालना चाहते हो तो यहाँ पर आप यस कर सकते हो, अदरवाइज नॉमिनी अगर आप अभी ऐड नहीं करना चाहते हो तो आप बाद में भी कर सकते हो। यहाँ पर नो पर क्लिक करके आप जो है बाद में भी अपना नॉमिनी डाल सकते हो। उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद पर्सनल डिटेल आपको अपनी चेक करनी है, यहाँ पर जो भी डिटेल्स आपने फिल करी है वो सही है या नहीं आपको चेक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे की ओर प्रोसीड का ऑप्शन शो करेगा, सिंपली आपको प्रोसीड ऑप्शन पर क्लिक करना है। अगर आपकी सही डिटेल है तो प्रोसीड पर क्लिक कर सकते हो, अदरवाइज आप एडिट भी कर सकते हो। इसके बाद गाइस के वाई सी का ऑप्शन आता है, जहां पर guys mobile phone with camera आपको चाहिए। इसके बाद स्टेबल इंटरनेट कनेक्टिविटी आपकी होनी चाहिए, आपको पोजीशन ऑफ पैन कार्ड, आपके पास जो है पैन कार्ड आपके हाथ में ही होना चाहिए। इसके बाद आपका आधार कार्ड भी आपके साथ में ही होना चाहिए। इसके बाद प्रोसीड पर आपको सिंपली क्लिक करना और यहाँ पर मैं वीडियो के वाई सी करके आपको दिखा लेता हूँ। तो यहाँ पर कुछ टाइम वेट करना और आपकी जो है वीडियो के वाई सी कंप्लीट आपको कर लेना है। तो गाइस तो गाइस यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन है, वो इंस्ट्रक्शन आपको रीड कर लेना, जहाँ पर गाइस आपका जो है सबसे पहले तो आपका इंटरनेट कनेक्टिविटी आपकी अच्छी होनी चाहिए और गाइस आप जो है आ, आ, सही जगह पर बैठे जहाँ पर गाइस आप परफेक्टली अपनी के वाई सी कर सकते हैं। इसके बाद गाइस आपको अपना पैन कार्ड आपको अपने हाथ में ही रखना है, जिससे कि दोस्तों आपको वीडियो के वाई सी में आसानी रहेगी। और guys video K Y C process will take three five minute आपकी के वाई सी रहेगी, जहाँ पर गाइस आपको start video calling with agent option पर क्लिक करने के बाद दोस्तों जो एजेंट से आपकी जो वीडियो कॉल पर बात होगी और वो अगर आप जो अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड वगैरह साथ में रखना। और गाइस आपकी जो है के वाई सी कंप्लीट होने के बाद तीन से चार घंटे के अंदर आपका जो है jio payment bank open हो जाएगा, आपका जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट खुल जाएगा। तो यहाँ पर मैं start call with the agent पर क्लिक करके अपनी के वाई सी यहाँ पर कंप्लीट कर लेता हूँ। तो इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद परमिशन को यहाँ से आपको अलाउ करना है और इसके बाद आपको अपना एम पिन डालने के बाद कन्फर्म पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको वेटिंग शो करेगा, कितना वेटिंग आपको करना है। इसके बाद गाइज आपकी बारी आएगी तो गाइज आपको अपना जो है एजेंट से बात करके आप अपना जो है के वाई सी आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर चौदह मिनट मेरे को वेट करना है। तो गाइज़ मैंने यहाँ पर के वाई सी कंप्लीट कर लिया और गाइज़ मैंने के वाई सी का रिकॉर्डिंग में जो है नहीं कर पाया, तो आप जो है यहाँ पर के वाई सी कंप्लीट कर सकते हो, क्यों गाइज़ इंटरनेट कनेक्शन प्रॉब्लम के कारण मैं जो है यहाँ पर के वाई सी रिकॉर्डिंग नहीं कर पाया। तो यहाँ पर गाइज़ आपका के वाई सी कंप्लीट होने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप जैसे welcome to Jio payment bank पर क्लिक करोगे तो आपको अपना अकाउंट डिटेल यहाँ पर आपको शो करेगा। और गाइज़ आपका जियो पेमेंट बैंक जो है के वाई सी कंप्लीट होने के बाद चार पाँच घंटे बाद अकाउंट जो है कम्प्लीटली ओपन हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप जियो पेमेंट बैंक अकाउंट घर बैठे आप जो है क्रिएट कर सकते हो, जीरो बैलेंस अपना जो है अकाउंट आप बना सकते हो।